Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने फिजिक्स का जो blueprint है उसको डिस्कस किया था। इस वाले वीडियो में chemistry के blueprint पे आते हैं। तो chemistry के blueprint देखो गाइस, बहुत सारी मिस्टेक्स मैं कहूँगा MP board की तरफ से है, क्योंकि आप लोगों को बताना चाहूँगा chemistry के blueprint में जैसे मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग आप देख सकते हैं यूनिट 2 से की है, बट आप लोगों का जो blueprint वो हिंदी वाला है उसमें यूनिट 1 लिखा है। इससे हो रहा है बहुत सारा कन्फ्यूजन। जैसे आप लोगों के chemistry में से जो चैप्टर नंबर 1 है सॉलिड स्टेट वो हट चुका है। अगर चैप्टर नंबर 1 हट चुका है तो MP board ने चैप्टर नंबर 2 है तो उसको चैप्टर नंबर 2 डालना चाहिए था, बट कि MP board ने वहाँ पे यूनिट 1 डाला है। अगर बच्चा चैप्टर का नाम ना देखे और डायरेक्ट पढ़ने जाए तो बच्चा यूनिट 1 पढ़ेगा और यूनिट 1 आती है सॉलिड स्टेट, बट जो कि रिड्यूस हो चुकी है, बट MP board ने उसको अपने blueprint में करेक्ट ना करते हुए वहाँ पे डाला है यूनिट 1 और चैप्टर का नाम डाला है सॉल्यूशन। बट मैंने यहाँ पे आप लोगों को करेक्ट करके पूरे अच्छी तरीके से blueprint प्रेजेंट किए। आप लोगों को यूनिट NCERT के अकॉर्डिंग मिलेंगी कि कौन सा यूनिट आपका है और कौन सा चैप्टर का नाम है वो भी, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं chemistry के blueprint पे। तो आप लोगों को जो डिवीजन दिया है मार्क्स डिवीजन वो कुछ इस प्रकार से। सबसे पहला आप लोगों का आता है unit number 2, chapter unit number 1 solid state आपका रिड्यूस हो चुका है, उस पर हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे जैसे ही सारे ब्लूप्रिंट्स एक्सप्लेन हो जाते हैं। उसके बाद में reduce syllabus as well as syllabus जो आप लोगों को पढ़ना है और जो नहीं पढ़ना है उस पर वीडियो लेकर के आ जाऊँगा। कौन सा चैप्टर में से कितना पढ़ना है आप लोगों को, कौन सा चैप्टर नहीं पढ़ना है, ये सब आपका उस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। अभी ध्यान दीजिए कि कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का आप लोगों को पूछा जाएगा। तो चैप्टर नंबर 2 सॉल्यूशंस आप लोगों को 7 नंबर कैरी कर रहा है। चैप्टर नंबर 3 इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ये आप लोगों का 9 नंबर कैरी कर रहा है। Chapter number 4 chemical kinetics again 7 number carry कर रहा है। यूनिट नंबर 8 चैप्टर 4 के बाद 5 6 7 ये हट चुकी है गाइस, ठीक है। बट MP board ने उसको कंटिन्यू ही लिखा है, जैसे यहाँ 1 2 3 फिर उसके बाद 4 के बाद सीधा 5 डाल दिया MP board ने, जबकि ऐसा नहीं है गाइस। यूनिट नंबर 5 रिड्यूस हो चुका है, ठीक है। यूनिट नंबर 5 6 7 डी और एफ ब्लॉक जो कि यूनिट नंबर 8 है आपका अकॉर्डिंग टू NCERT, उसमें से आप लोगों को 7 नंबर का पूछा जाएगा। Unit number 9 coordination compound 7 number, unit 10 haloalkanes haloarenes 6 number, unit 11 6 number, unit 12 8 number, unit 13 amines ये भी कैरी कर रहा है आप लोगों के 6 नंबर, और यूनिट 4 लास्ट में आता है बायोमोलिक्यूल्स ये भी 7 नंबर कैरी कर रहा है। इस तरह से आप लोगों का जो 70 मार्क्स का chemistry का blueprint है वो बनता है। इसमें देखने वाली बात गाइज ये है, जैसा मैं आप लोगों को फोटो दिखा रहा हूँ देख लो एक और बार, एक और बार कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूँ। MP board ने सीक्वेंस गलत डाला है। MP board ने लिखा है यूनिट 1, यूनिट 1 के आगे चैप्टर का नाम लिखा है विलियन। That means अगर इन MP board के अकॉर्डिंग आप लोगों का पहला यूनिट है विलियन, बट अगर आप NCERT खोलोगे तो वहाँ पे आपको यूनिट 1 मिलेगा आप लोगों का सॉलिड स्टेट यानी ठोस अवस्था, जो कि सिलेबस में से हट चुका है। तो एमपी बोर्ड ने ये जो यूनिट का सीक्वेंस है वो गलत डाला है, पर चैप्टर का नाम सही दिखा है। तो आप लोगों को इसमें यूनिट भी मिल जाएगी और यहाँ पे चैप्टर भी लिखा हुआ है। तो आप लोगों को दोनों चीज़ क्लियर हो जाना चाहिए, कौन सी यूनिट है और कौन सा चैप्टर है। या फिर अगर आप इसको ना ही देखो और इसको ही देखो तो क्लियर क्लियर बोलूँ तो आपको ये पढ़ना है और ये चैप्टर्स आप लोगों को पढ़ना है और ये चैप्टर्स में से इतना आने वाला है, अगर इस पर ध्यान ना दो तो ठीक है। जैसे solutions, electrochemistry, chemical kinetics, D N F block, coordination compound, haloalkanes, haloarenes, alcohol, phenol, aldehyde, ketone, amines और बायोमोलिक्यूल्स। तो ये है आप लोगों को केमिस्ट्री की blueprint. अगली वीडियो में हम बायोलॉजी पे जाएंगे, फिर मैथमेटिक्स पे। इसी तरह जैसे ही blueprint खत्म होती है मैं आप लोगों को एक वीडियो में प्रॉपरली समझाऊंगा आप लोगों का रिड्यूस syllabus और syllabus. I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए। Thank you for watching this video. मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।